हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? एकदम मस्त, बढ़िया। चलो तो आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सैनिक Navodaya और RMS के लिए। और ऐसे हम लोग हर दिन आपके लिए डाउट वाले वीडियोस लेकर के आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाले वीडियो लेकर के आ रहे हैं जो आपके तीनों एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं, फौजी बैच लॉन्च हो चुका है, आप लोगों को सबको पता होगा। जिसको नहीं पता है उसके लिए मैं एक बार बता दूं कि इस फौजी बैच की कंप्लीट डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक मिलेगी, उसमें आपको मिल जाएगा कंप्लीट डिटेल, ठीक है। तो अगर आप Sainik School की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट करना। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो Telegram Group जरूर ज्वाइन करें, या आपको कोई क्वेरीज है तो आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। चलो तो क्वेश्चन पे आते हैं जल्दी से। The average salary of the worker in an industry is rupees two hundred, ठीक है। टोटल इंडस्ट्री होगी, मान लो भैया ये इंडस्ट्री है, मान लो ऐसे मान लीजिए भैया कोई इंडस्ट्री बड़ी सी है ना, बड़ी सी इंडस्ट्री है। चलो पूरे इंडस्ट्री में मान लो अपन ने बोला कि भैया टी लोग एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, टोटल कितने एम्प्लॉय काम कर रहे हैं टी। अब वो एक हजार हो सकते हैं, दो हजार हो सकते हैं, पांच सौ पचास हो सकते हैं, चार सौ हो सकते हैं, कुछ भी। टोटल एम्प्लॉय कितने काम कर रहे हैं टी, ठीक है। उन सब की एवरेज, पूरे टी लोगों की एवरेज जो है वो कितनी है two hundred. Total average, total average कितना सैलरी मिल रहा है सबको मिला के दो सौ। क्लियर? चलो <clears throat> the average salary of technical technicians is 400 and that of non technician is 125। अब ये जो टोटल टी लोग हैं इसमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो टेक्निकल काम करते हैं और कुछ लोग ऐसे जो नॉन टेक्निकल काम करते हैं। यस, टोटल दो टाइप में बांट दिया। मान लो आपके कुछ एम्प्लॉय हैं तो आपने बांट दिया कि भैया ये टेक्निकल और ये नॉन टेक्निकल। तो टोटल टी एम्प्लॉय में से तो आपने बांट दिया कि भैया ये कुछ टेक्निकल है कुछ नॉन टेक्निकल। तो मान लेते हैं टेक्निकल वाले एक्स, तो नॉन टेक्निकल वाले कितने हो जाएंगे टी माइनस एक्स। अभी जो एक्स लोग हैं इनका एवरेज कितना बोला है, इनका एवरेज बोला है 400, और जो ये टी माइनस एक्स लोग हैं नॉन टेक्निकल, इनका एवरेज कितना बोला 125। आपको बोला है बताओ total number of workers, total number of workers मतलब टी कितना होगा ये बताना है, ठीक है। देखो मैं अपने आप को गायब कर देता हूं। मान लो पूरा ये इंडस्ट्री है, ठीक है, ये पूरे इंडस्ट्री में कितने लोग थे, दो टोटल जितने लोग थे वो नहीं मालूम, मान लो टी लोग थे, उन सबका जो एवरेज सैलरी है वो कितना है 200। अब ये टी लोग में से एक्स लोग जो थे वो technician थे और T minus X non technician. अब एक्स अगर technician है, टोटल टी है, तो टी में से एक्स हटा दोगे तो कितना बचेगा, नॉन टेक्नीशियंस, तो टी माइनस एक्स। तो अब ये एक्स लोग जो है इनका एवरेज 400 और ये जो टी माइनस एक्स है उनका एवरेज 125। आपको बोला है बताओ टोटल नंबर ऑफ वर्कर्स कितने हैं। अब ये क्वेश्चन अच्छा क्यों है सुनो, ये क्वेश्चन अगर आपको खाली कोई क्वेश्चन दे दे और आपको बोले करो, आप पागल हो जाओगे, क्योंकि इसके हजारों आंसर आएंगे, करोड़ों आंसर आएंगे, इन्फिनाइट आंसर्स आएंगे, है ना, क्योंकि कोई चीज फिक्स्ड ही नहीं है, बस एवरेज technician का इतना, नॉन technician का इतना, टोटल इतना एवरेज। तो इसके बहुत सारे आंसर आ सकते हैं कि अगर टेक्निकल कितने लोग हैं तो टोटल इतने होंगे, अगर टेक्निकल कितने हैं तो टोटल इतने होंगे। बात समझ में आई?
तो बहुत सारे ऐसे आंसर आ सकते हैं। तो अगर आपके पास ऑप्शंस नहीं तो आप इसका आंसर नहीं बता पाओगे, लेकिन अगर आपके पास ऑप्शंस है तो आप बता सकते हो, अच्छा इनमें से कौन कौन सा पॉसिबल है, कौन कौन सा पॉसिबल नहीं है। बात समझ में आई? चलो, तो उसके लिए तो एक रिश्ता लिखना पड़ेगा। सर कैसे लिखे? सर एक ही तो फॉर्मूला था जो अपन यूज करते थे। कौन सा फॉर्मूला यूज होता था इसमें? इसमें एक यही तो फॉर्मूला यूज होता था कि average is equal to sum of observations, sum of observations upon total number of observations, है कि नहीं? यही तो फॉर्मूला था कि एवरेज जो था वो एवरेज का क्या फॉर्मूला यूज करते थे अपन? Average is sum of observations upon number of observations. तो इसका मतलब ये जो टोटल है 200 सब लोगों का, मतलब total number of employees T, और ऊपर में कर दूं मैं क्या, टोटल सारे इंप्लॉइज को कितना पैसा मिलता है उन सबका सम अपॉन टोटल एम्प्लॉय, तो ये एवरेज कितना हो जाएगा 200। तो ये तो ये 200 भी मालूम है और ये <clears throat> टोटल टी भी मालूम है, टी माना ना अपन ने टोटल एम्प्लॉय। अब ये निकालना है कि उन सबको मिला के कितना पैसा मिल रहा है, है ना। तो अपन पहले ये निकालते हैं कि इन एक्स वालों को कितना पैसा मिल रहा है। टेक्निकल लोग कितने हैं एक्स, <clears throat> और ऑन एवरेज सबको कितना मिल रहा है 400 400, तो टोटल पैसा कितना हो गया 400 एक्स। तो टोटल जो टेक्नीशियंस वालों को पैसा मिल रहा है, टोटल मनी टेक्नीशियंस को जो टोटल पैसा मिल रहा है वो कितना मिल रहा है एक्स इंटू 400, है ना। और जो नॉन टेक्नीशियंस हैं, नॉन टेक वाले लोग हैं, इनको टोटल कितना पैसा मिल रहा है, टी माइनस एक्स टोटल लोग हैं, और इन सबको ऑन एन एवरेज कितना पैसा मिल रहा है 125। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या जाएगा, टोटल पैसा जो नॉन टेक्नीशियंस को मिल रहा है, ये टोटल पैसा जो टेक्नीशियंस को मिल रहा है, दोनों को ऐड कर दूंगा तो टोटल सम हो जाएगा सारे एम्प्लॉय का मिला करके। हाँ तो देखो टोटल कितना हो जाएगा 400x प्लस, इसको भी मल्टीप्लाई करके लिख देता हूं, 125t माइनस 125x, है ना, अपॉन ये कितना आ गया टोटल सबका पैसा अपॉन टोटल कितने लोग हैं पूरी कंपनी में टी, और इन सबका एवरेज कितना है 200। चलो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इस टी को उधर लेके जाते हैं और क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो कितना आएगा देखो आंसर 400x है ना प्लस 125t माइनस 125x is equal to 200t। अब देखो ये 125t प्लस में है, ये इधर आएगा तो माइनस, है ना, और ये 400 400 माइनस 125 कितना हो जाएगा 275। तो 275x यहां बच गया, और ये 200t में से 125t गया तो कितना बच गया 75t। तो टेक्नीशियंस लोग जो हो गए total, total number of technicians वो कितने हो गए 75t बाई 275। यहां पर देखो ये 275 मल्टीप्लीकेशन में था, ये नीचे आया तो यहां पर डिवीजन में, ठीक है। तो चलो काट दो, 25 थ्री टाइम्स जाएगा, 25 11 टाइम्स जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ टेक्नीशियंस जो हो गए आपके पास, टोटल नंबर ऑफ टेक्नीशियंस कितने आ गए Total number of technicians जो आ गए थ्री टी बाई इलेवन। अब एक बात बताओ, कंपनी में या तो दो लोग हो सकते हैं या तीन या चार, साढ़े चार, साढ़े तीन, साढ़े दो हो सकते हैं? नहीं, मतलब ये जो एक्स है नंबर ऑफ टेक्नीशियंस या जो टी है नंबर ऑफ टोटल पीपल, ये सिर्फ होल नंबर होंगे। यही तो, यही तो खाली पकड़ना था इस क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन का जो क्रिस्प था, ये क्वेश्चन में जो आपको कैच करना था वो यही कैच करना था कि भैया जो पर्सन है वो आधे तो नहीं हो सकते कंपनी में, या तो दो लोग, चार लोग, सौ लोग, एक सौ एक लोग, क्या सौ पॉइंट पांच लोग हो सकते हैं? कोई आधा? अरे मजाक मस्ती की बात अलग है कि भैया कोई नटवा है तो भैया उसको आधा काउंट कर लो आप, बट एक्चुअल में तो पर्सन्स गिनोगे तो उसको तो पूरा ही गिनोगे ना, तो होल नंबर आने चाहिए। तो यहां पर भी बस यही कहने का मतलब है कि भैया ये जो x आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, होल नंबर, फ्रैक्शन में नहीं आना चाहिए। और वो कब आएगा, जब ये t 11 से डिविजिबल हो, है ना। अगर ये t 11 से डिविजिबल नहीं होगा तो फिर x तो डेसिमल में आ जाएगा, जो पाप हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या बच्चों? यहां तक तो आप कर लोगे, फॉर्मूला लगाने में तो आप लोग माहिर हो, यही समझना था यहां पर। तो बस यहां पर ऐसा आंसर आएगा जो 11 से डिविजिबल हो। 11 से डिविजिबल सिर्फ एक आंसर है 550। देखो 11 से डिवाइड करोगे 50, बाकी ये 11 से डिविजिबल नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो A is the correct answer. कैसा लगा बच्चों आंसर ये वाला क्वेश्चन? मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। ये अच्छा क्वेश्चन मानूंगा मैं आप लोगों के लिए, क्लास फिफ्थ के हिसाब से ये गुड क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोगों को मैं इसको बोलूंगा कि this is a very good question. दोबारा देखना, अगर नहीं समझ में आया कुछ, कहीं पर ऐसा लग रहा है कि समझ में तो आ गया लेकिन फीलिंग नहीं आई, तो इसको दोबारा देखना। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, अगर आपके डाउट है तो Telegram Group में भेजना। जरूरी नहीं है कि मैं एकदम तुरंत उसका रिप्लाई कर पाऊं, हो सकता है एक आध दिन दो दिन टाइम लग जाता है, लेकिन देर है अंधेर नहीं, है ना। तो आपके सारे डाउट्स के वीडियो यहाँ पर आएंगे, भले थोड़ा देरी से आएंगे क्योंकि अभी और बहुत सारे बच्चों के डाउट्स हैं तो मैं उनके उन्हीं के प्रोसेस में था, ठीक है। चलो, और ये क्वेश्चन भेजा था हमारे एक स्टूडेंट ने, आदित्य ने, तो thank you Aditya for sending us this good question. तो आप लोग में से जो भी अब क्वेश्चंस भेजेंगे, अभी जो मैंने वीडियो बना ली है उनके अलावा अब जो क्वेश्चंस भेजेंगे उनका मैं नाम लूंगा यहां पर कि किसने ये क्वेश्चन भेजा था। चलो, तो Telegram Group में जरूर जुड़ जाना भैया। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर देना। बहुत सारे लोग मैंने ऐसा देखा कि वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, ताकि हमको भी मोटिवेशन मिलता रहे, है ना। अपनी एक लाख दो लाख की जॉब छोड़कर हम यहाँ पर आए हैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए, तो हमको भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहे। चलो, तो फिर आपसे मिलूंगा अगली क्लास में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।